जुनाव का वक्त है और ऐसे में सभी पार्टिया जोरो शोरो से लगी हुई है जुनावी मोहल बना हुआ है वार आरोप प्रत्यारोप ये दोर चल रहा है और ऐसे में कोई भी पार्टिय पीछे नहीं है जनसभाय चल रही है दोरे चल रहे हैं और साथ ही इस दोरों में ऐसे भी मौके देखने को मिलते हैं जब आरोपों का दोर देखने को मिलता है और इस कड़ी में उचाए बीजेपी हो सपा हो बसपा हो या फिर कॉंग्रेस हो सभी जोरो शोरो से एक दूसरे पर आरोप लगाते हुए नजर आते हैं विकास के मुद्दे को उठाते हैं तो कभी कृषी कानून से जुड़े हुए मुद्दो को उठाया जाता है और किसानों को आ गया है इनी सबसे पता चलता है और आज हमारे साथ इस प्राइम चर्चा के लिए मौजूद है आगरा से निवर्तमान जुला अध्यक्ष कॉंग्रस कमेटी 94 वाही विधास भा आगरा से संभावित प्रत्याशी श्रीमती मनोज दिक्षित हमारे साथ मौजूद है जो ल प्रचार में रहे राजबबर के चुनाओं में वाही विधान सभाप्रबहरी रही है और इस बार प्रयंका के 40 प्रतीशत आरक्षड के आश्यवासन पर सबसे प्रबल दाविदार भी मानी जा रही है तो एक बार फिर चुनाओं में कुछ खास यह देखने को मिल रहा है कि उत्त्य प्रदेश में अपनी जमीन तलाशती हुई कॉंग्रस नजर आ रही है जिसके लिए जमीन पर उत्री है प्रियंका गाधी जो की इस बार महिलाओं को साथ लेकर चलती हुई दिख रही है और आज हमाई साथ चर्चा भी करेंगी श्रीमती मनोज दिख्षे जो कि एक म कॉंग्रेस का 2022 विधान सभाचनाओं में मुद्दा क्या है किस तरह से वो इस सरकार में जो कमिया देखने को मिल रही है उधे किस तरह से दूर करेंगी बीजेपी कि सरकार है सपा भी एक अच्छा दावेदार है वही बसपा की भी अच्छी चलती है उत्तर प्रदेश के अ और हमारे तमाम सवालों के जवाब देंगी और हमारे साथ अब जोड़ चुकी है श्रीमती मनोज दिक्षित जी आपको बहुत-बहुत स्वागत है मनोज जी तो सबसे पहले हम जानना चाहेंगे कि इस वार जो 2022 के चुनाओ है विधासभा चुनाओ है उसके लिए कॉंग् भाई और नियुज रिपोर्टर सभी लोगों को धन्यवाद देना चाहूंगी कि कम से कम एक आप लोग ही हैं जो जनता की जुड़ी हुई लोगों उसी समस्याओं को आइना दिखाते हैं जो नेताओं के बर्क होती हैं लग रही बात आपने अभी कहा कि कॉंग्रेस पार् जाता है एते ही यूपी की गद्धी के लिए आग राशे होकर निकलेगा नो विभांतवा सीथ हैं जिसमें हमारी मानी प्रियंका बीबी जिस तरीके से लोगों के बीच में जा रही हैं गरीब जन समस्याओं की समस्यां उठा रही हैं तबे कुछने लोगों का सहियों कर र अगतार उत्रप्रदेश के दौरे पर हो और इस बार तो अलगी रूप देखने को मिला महिलाओं को साथ लेकर चलती हुई दिखी तो अगर सरकार बनती है तो महिलाओं के लिए क्या कदम उठाएंगी प्रियंका गांधी यह बहुत अच्छा आपने कुछन किया मैं धन्यवाद देना चाती हूं कि मैं अपनी बहन से जो बात कर रही हूं वो भी मेरी एक बहन है महिला है तो आज मुझे ही और आपको ही नहीं पूरे प्रदेश के पूरे देश की महिलाओं में आज खुशी की लहर हो गई है क्यो आज हमारे मानी राजीव गांदी जी की देन है कि उन्होंने ही पंचायती राज में महिलाओं के लिए आरच्छल की मांग की कि पंचायती राज चुनाव में लडने के लिए महिलाय भागेदारी बनी थी आज आप देख रही है कि BDC, पृधान और जिला पंचायत, हमारे आदी है महिलाओं की आदी अवाधी होते हुए हम अपना प्रतिव में तो क्यों नहीं पूर रूप से कर पा रहे हैं आज आप देख रहे होंगे कि हर जगे महिलाओं की आब आज आप देख रहे हैं कि छोटी-छोटी बच्चीयों के साथ बलातकार हो रहे हैं दुर कि आपने घर के चूला चोकीक तक ही सीमित रखा है आज विसेश करके मैं बहा की बात और कर रही हूं कि यह दस्टु गिर्चे छेत्र है मेरी बहा विदानसवा देश आजाद हो गया बहा आज अजाद नहीं हुआ आज मुझ जैसी महिलाओ को मुझ जैसी एक किसान की बेटी है और इन दरिंदों की गर्दन भी उड़ाने का काम प्रदिनित करने का कर सकती है मनोज जी जो सरह से इस वक्त की सरकार कहती है कि अपरात पे अंकुष लगाया है हमने और जो भी अभी कुछ बची-खुची विवस्ता बिगडी हुई है उसको वक्त लगेगा सही करने में क्या कहेंगे आप? क्योंकि दीदी आप भी जानती है कि जिसके उलाद नहीं होती जिसका परिवार नहीं होता उसे किसी के दुख-दर्ग की चिंता नहीं होती आज महिला है आप देख रही है लखीमपूर की घटना देखो हात्रच की घटना देखो चाहे हमारे अभी उन्नाव की देखो जहां की आप देखेंगी घटना है छोटी-छोटी बच्चीयों को जिंदा जला देते हैं रेट कर देते हैं? क्या योगी सरकार ने कोई कदम उनको उठाया किसी को फांसी की सजा दिलवाई वो तो जाच में और निकालते क्योंकि उन्हों उन्होंने इसपष्ट गहा है उनके सब्दों से इसपष्ट हो रहा है कि उनके यहां सिर्फ दमगे गुंडई मवालियों का ही स्थान है सराफत लोगों को महिलाओं का इस्तान नहीं है जी तो जिस सथा से पीडितों के घर जाती हैं उनसे मुलाकात करती है प्रियंका गांधी अगर सत्ता में आती है तो क्या तब भी यही रवया रहेगा या राजनीती की वजह से इस तरह के कदम उठा रही है बिल्कुल नहीं देखि के से बरक बसकरार रहेंगी और मानी प्रियंका दीदी जहां कोई व्यक्ति जिसकी आवाज नहीं सुनेगा दबे कुछ लेखिए वहां हमारी दीदी पहुचने का काम करेंगी अभी हाल फिलाल में देखिए आप आगरा की घटना जबकि समाजवादी पार्टी का कार करता था आज तक अकलेस वहां नहीं पहुचे समाजवादी पार्टी का कोई व्यक्ति उनके पीड़ा को सुनने के लिए नहीं गया हमारी मानी प्रियंका दीदी जैसे हमने उनको अभगत कर आया आगरा की घटना के लिए तुरंट दीदी वहां आई तो मुझे नहीं लगता कि यहां भी जिस पीड़ित व्यक्ति की उन्हें सूचना मिलेगी वो उसी तरीके से अभी कर नहीं है और आगे भी यहीं करेंगी जी मनोच जी आब आगरा से हैं तो हम आगरा में कितना विकास हुआ इस बारे में भी जानकारी चाहेंगे आपसे दिदी आगरा में तो यह विकास हुआ है कि जब पूरा देश कोविड की महमारी से जूज रहता तो आगरा के भाजबा के मेर इस बात को कह रहते हैं कि प्रीज मुख्यमंत्री जी मेरे आगरा को बचा लीजिए दूसरी घटना किसानों की जब बात आई यहां बारे किसान आज भी मैं एक घटना को समाधन करके आई हूँ और लिखवा के के 16 साल की बेटी को एक व्यक्ति विसेच के लोगों ने उठा लिया अगवा करके उठा ले गया पांचमा दिन है एफाईयार बड़ा मुश्किल से लिखवा पाए हम लोग अभी तक लड़की बरामद नही दूसरी घटना भी हो गई फत्याबाद हमारे विदान सवा में उसको जान से मार दिया उसका रेप किया गया और रेप करने के बाद दूसरे दिन उसको मार दिया गया आज तक उसमें कोई कारवाई नहीं यह विकास है अभी आप देश्री हमारी जो जूज रहे हैं किसान जिनकी फसल चल रही है आलूओं की सरसों की बुवाई चल रही है डी एपी खाथ कहीं मिलने रही है गोदाम भरे हुए है दुकानों पर ब्लेक कल दी गई है हम लोग जा रहे हैं सोसाइटियों पर उदम बाजी कर रहे हैं तब किसान को जो चार बोरी चाहिए उसको एक मिल जाए तो मिल जाए जो भी नहीं मिल रहे है पूरे जा रहे है कि सरकार तो कहती है कि सबसे पहले कि सुनवाई होती जबाने मुए तो पर यह जाए जब रात के बच्च vaan कि में बच्चीयों को क्या तो हम ठाने में जाए यह यह माईना हो भी सुनबा है यह भारती जंता पार्टी में काफी कमिया दिखाई दे रही है इस सरकार में आपको कमिया ही कमिया है जंता मन बनाए हुए बैटी है क्योंकि बोल नहीं पा रही है इसलिए नहीं बोल पा रही है उसका कारण है कि अगर बोला गया जरासा भी जनता कोई बोलती है भाजपा के खिलाब उनको जेल की सलाकों में डलवा दिया जाएगा 2022 के चुनाओं में उत्तरप्रदेश में कई दावेदार है जहाँ बीजेपी सबसे आगे देख रहे हैं तो सपार बस्वा भी पीछे नहीं है आमाद्मी पार्टी भी अपना हाथ आजमा रही है तो कॉंग्रेस किस स्थान पर आने की उम्मीद है उसे देखिए आगे आने वाला तो वो आपने भी सुनी होगी कहावत चुए की और उनकी दोड़ थी खरवोस की तो आगे दोड़ रहेते चुए लेकिन खरवोस अपनी चाल चलता रहा हमारी कॉंग्रेस पार्टी एक राष्टी पार्टी है और सतर साल जो देश की सेबा की है तो लोगों के सामने कहने वाली बात नहीं कि जब कॉंग्रेस की सरकारती किसानों को करजा माप किया था विजली का बिल माप किया था तो आज भी उसी तरीके से जमीन पर लगी हुई है और कॉंग्रेस पार्टी मैंने पहले भी कहा था कि आज विकास के मुद्दों पे चाहे भाजपा की तो जुम्लेबाजी दिखाई सबको दे रही है कि सत्ता में है केंदर में भी है और यूपी में भी है तो उसने कितना विकास किया कि सतर साल के बुड़े विचारे हमारे बाबा जिनको आज अपने बच्चों में लेखनाता घर पे वो आज खेतों पे जा और माया बती बहन है हमारी जो बहन जी है वो तो एक तरह से बीजेपी का ही लोगों के लिए सपोर्ट कर रही है उनका जनाधार खतम हो चुका है वो पैसे से टिक्टों को देती है हमारे जाते भाई भी समझ चुके है आज एक विकल्प बचता है जनता के पास तो कॉंग् और में पार्टी विकल्प आपने बताई है लेकिन ऐसा क्यों जहां देखा जाता है कि बस्पा को पिछड़े वर्ग का सब्सक्राइब का सपोर्ट मिलता है और वहीं तो यह बीजेपी योदिया विकल्प आपने वर्ग का सपोर्ट को देख गण यह अंताल कि पार्टियो को भाजपाने और रही बात अन्न पार्टियों को जिया जातीबाद पर कॉंग्रेस पार्टी ये कैसी है जो विकास के मुद्दों पर चुनाव लड़ती है गरीवों के लिए को इन्हों साथ कुष नहीं है किसानों का मुद्द भी काफी उठाया जा जुड़के को लिए भारती जंता पार्टी के लोग बाते बनाने में इसने माहिन हैं कि अगर इसकी बात की निक्षा जाए तो उसमें भी अपनी बात निकल पर लिक के सामें इस तरहीं के से मीडिया विखी हुई है मेडिया दिखाती नहीं है कि जमीन किसानों के लिए कितना संगर्ट हमारी पार्टी कर रही है मनो जी मैं आपके इस बात से सैमत नहीं हो कि मीडिया बिकी हुई है क्योंकि आप देख सकती है कि प्राइम टीवी हर ख़बर को दिखाता है वो जह किसानों से जुड़ी हो वनोट जी जी वादा किया है क्या है प्रियग्या गराणी ने कि उनकी सरकार आने के बाद लैप्टॉप और ट्याबलेट बाटी जाएंगे स्कूटी बाटी जाएगी इस तरह कि सभी वादे कर रहे हैं प्रियंका गान्धी ने स्कूटी और मोबाइल स्मार्ट मोबाइल देने की बात कही है तो इससे युवाव को कितना सपोर्ट मिलेग जी देखिए उन्होंने इस सबसे ज़्यादा अगर प्रभाव इसकी खुसी है और प्रभाव पड़ेगा तो हमारी उन बहनों को उन बच्चों को जो गरीब हैं जो विचारे उनके सपना है कि हमारे हाथ में भी एंड्रोइड फॉन हो और आज हम भी अपने ऑनलाइन पढ पूरा करें उससे जाएं और हम अपनी पढ़ाई पूरी करें उनके लिए ये बहुत अच्छा मुका है और उनके लिए हमारी माननी प्रियंका दीदी ने जो कहा है वो पूरा होगा क्योंकि आपको सब लोगों के सामने है कि कुरिए कॉंग्रेस पार्टी जो कहती है वो कर मनोच जी एक आरूप और लगता है कांग्रेस पे की सोशल मीडिया और फिटर की राजनीती करते हैं जमीनी स्थर पर कम निकलते हैं क्या कहेंगी इस पर जी जी वो दीदी इसके लिए तो प्रमार को प्रत्यक्ष की आवस्तिकता क्या है कि जब हमारी दीदी छोटी-छोट पार्टी के लोग हैं जो बात को तोड मरोड के कैसे भी दिखा सकते कह सकते तो उनकी बातों पर आप जाएंगे या हमारे जो लोग जाएंगे वो भूल करेंगे कॉंग्रेस पार्टी जमीन पर कर रही है इसलिए इसका 22 में दिखाई देगा अभी भारती जनता पार्टी क जो अंद वक्ते हैं उनके चस्मा लगा हुआ है तो उसी बात को वो ये दोहरा रहे हैं कि सोचल मीडिया पर है बिल्कुल कते ही नहीं हमारा कार करता जमीन इस तरप है और जमीन इस तरप पर काम कर रहा है जी मैनिफेस्टों में किन-किन चीजों का उले करेगी कॉंग्रस किन चीजों को बढ़ाया जाएगा कौन-कौन सी नई चीज़े होँगी जो की जनता के हित में होँगी अब मैनिफेस्टो अभी ने वाला हाए घोचरा पत्र बनेगा और बाकी कर जो जिनको सम्मिलिध करना ऊथि को सामने अभी साथ बचन दीदी ने बोला है यह साथ बचन हमारे सबसे केली परथम है और सबसे पर फरथम अगर हमारे दीदी का है तो महिलां को और गरीब और सोसित बंचित लोगों के लिए मैनिफेस्टों तर्यार किया जा रहा है उन पर फोकस ज़्यादा डाला जा रहा है क्योंकि जो हम लोग देहाती लोग जो है देहात में जो लोग सबसे ज़्यादा मारा मारी पड़ रहे है उनके लिए सबसे अच्छा सुनेरा अवसर आएगा मेनिफेस्टों में एक जिले में कम से कम तीन महिलाओं को ऐसा है जो लड़ने सक्षम है लड़ सकती चुनाब लड़ सकती है तो एक जिले में तीन महलाओं को टिकेट कॉंग्रेस पार्टी देने के लिए साइद दीदी ने कहा है अगामी विदान सबाद चुनाव आ रहे हो और ऐसे में आप जनता को क्या संदेश देना चाहेंगी जनता से मैं ये कहना चाहूंगी सबसे पहले जनता भगवान है क्योंकि जनता ही तिलक करती है और जनता ही अगर तिलक करेगी तो वो अपने छेत्र में विकास सही ब्यक्ति का चुनाव करेगी तो मैं उनसे हाथ जोड़ के ये बिंती करना चाहती हूँ, कि जातिवाद पे न जाएं, विकास, जो विकास के लिए बात करें, क्योंकि व्यक्ति चुनाव लगने के लिए तो बड़े बड़े लोग आते हैं, छेत्र में गुमरा, वोली वाली जनता को करते हैं, लेकिन जो जो हमारी जनता बोड़ करें, वो सिर्फ विकास के मुद्दों पर करें, जो उनके बीच में रहता हो, प्रमुख बात हो, उसके आगे ये होना चाहिए, जनता के आगे, कि कंडिडे जाए, वो ही का हो, जो उनके बीच में संगर्स कर रहा हो, और उनके लिए लड़ाई बने और विकास की बात करें, जात बाद पर न जाए, बस यही मेरा कहना है, जनता के लिए, मनोज जी, आप अपने छेत्र के लिए क्या कुछ कदम उठा रही हैं, मैं अपने छेत्र में सबसे, जो पहले मैंने आपको बताई थी, कि देश आजाद हो गया, मेरे ये चार वि पीडियों को, कि दस ग्रसेचत बाहा बिदानसवा 94 है, ये मेरा कलंग हट जाए मेरी जनता, बाहा बिदानसवा की जनता का, दूसरा, यहां 90 किलो मीटर आगरा पड़ता है, हमारी जनता के लोगों के लिए, तो हमारी ये मांग है कि मैं काफी समय से धरने प्रदर्शन, सा प्रदर के लिए आज तक कुछ नहीं किया, तो मैं चाहती हूँ कि तीन जो यहां तैसीन है, वो मानक में पूरी कर ली गई है, लेकिन सरकास सिर्फ जब बादे करेगी बुचुनाब आ जाएगा, तो फिर कहेगी कि मैं बनवा दूंगा, हम कोसिस करेंगे, लेकिन पिछली तो एक इतिहास बदनने का काम साइद यह किसान की बेटी कर पाए, उसमें प्रमुक मेरा मुद्दा है, कि एक जमीन पे कर रहे हैं, जो हमारे दवे कुछले लोग हैं, उनके लिए मैं कुछ बहां मैं ऐसा करने लाइख बन जाओं, जो आजादी के रूप में मुझे भी ज जाना जाए, बहुत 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 शुक्रिया हम ऐसा जुड़ने के लिए अपना कीमती वक्त देने के लिए, और हमारे साथ आज की प्राइम चर्चा में निवर्तमान जला अध्यक्ष कॉंग्रस कमेटी की 94 वाहिये विधान सभा आगरा से संभावित प्रत्याश श्रीमती मनोज दिक्षित जुड़ी थी, तो आज की इस प्राइम चर्चा में फिलहाल इतना ही, तमाम ख़बरों के लिए बने रहे है प्राइम टीवी के साथ